हेलो बच्चों, welcome to my channel. आज हम कक्षा आठ के पाठ एक फसल उत्पादन एवं प्रबंधन के अभ्यास के प्रश्नोत्तर करेंगे। यह है अभ्यास के प्रश्नोत्तर और प्रश्न नंबर एक है, उचित शब्द छांटकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ये देखिए, ये शब्द दे रखे हैं और इनमें से सही शब्द चुनकर ये जो खाली स्थान दे रखे हैं यहाँ पर, यहाँ जो भी सही शब्द है वो भरने हैं। तो क्या है, एक स्थान पर एक ही प्रकार के बड़ी मात्रा में उगाए गए पौधों को डैश कहते हैं। तो एक जगह पर बहुत बड़ी मात्रा में उगाए गए पौधों को फसल कहते हैं। तो पहले में आ जाएगा फसल यहाँ पर। उसके बाद फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की डैश होती है। जब फसल को उगाया जाता है तो सबसे पहले मिट्टी की तैयारी की जाती है। मिट्टी को पोला बनाया जाता है, उल्टा पलटा जाता है, इसे कहते हैं मिट्टी की तैयारी करना। तो यहाँ पर आएगा मिट्टी की तैयारी। उसके बाद क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर डैश लगेंगे। जब फसल उगाई जाती है तो उसमें बीजों का चयन किया जाता है, अच्छे बीजों का उपयोग किया जाता है। तो बीजों का चयन कैसे किया जाता है, थोड़ा सा पानी लेते हैं किसी बर्तन में और उसमें थोड़ा थोड़े से बीज डालकर देखते हैं। तो अगर बीज तैरने लगेंगे, पानी में बीज तैरने लगेंगे तो वो क्षतिग्रस्त बीज होते हैं, मतलब खराब बीज होते हैं, और अगर डूब जाएंगे तो वो अच्छे बीज होते हैं। तो यहाँ पर क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर यहाँ पर आएगा तैरने लगेंगे। जो टूटे फूटे बीज होते हैं या कीड़ों ने खाए होते हैं वो बीज पानी की सतह पर तैरने लगते हैं। फसल उगाने के लिए पर्याप्त सूर्य का प्रकाश एवं मिट्टी से डैश तथा डैश आवश्यक है। फसल उगाने के लिए एक तो सूर्य का प्रकाश चाहिए और मिट्टी से एक तो जल चाहिए और मिट्टी से दूसरा पोषक तत्व चाहिए। और इनके उत्तर देखिए आप यहाँ से भी लिख सकते हैं। क का उत्तर फसल है, ख का उत्तर तैयारी, ग का उत्तर है तैरने और घ का उत्तर जल और पोषक। इसके बाद है कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी से कीजिए। ये है कॉलम ए और ये है कॉलम बी। कॉलम ए में जैसे खरीफ फसल, जो खरीफ फसल होती हैं वो वर्षा ऋतु में उगाई जाती हैं, तो यहाँ से ये आएगा धान एवं मक्का, ये इससे मिलान कर देते हैं। उसके बाद रबी फसलें, रबी फसलें जो होती हैं वो शीत ऋतु में उगाई जाती हैं, तो ये आएगा गेहूं, चना और मटर। उसके बाद रासायनिक उर्वरक, जो उर्वरक होते हैं रासायनिक उर्वरक वो कौन कौन से होते हैं, यूरिया और सुपर फास्फेट। उसके बाद खाद, कार्बनिक खाद कौन सी होती है, जो पशुओं के अपशिष्ट होते हैं या गोबर वगैरह जो होते हैं उनसे कार्बनिक खाद बनाई जाती है। तो ये एक्स्ट्रा है, ये खाली रह जाएगा।
यहाँ से भी उत्तर लिख सकते हैं। ये देखिए, इसका मिलान इससे कर दिया है, इसका मिलान इनसे कर दिया है, तो ऐसे भी यहाँ से देखकर भी आप लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, निम्न के दो दो उदाहरण दीजिए, खरीफ फसल और रबी फसल। देखिए पहले ही आ गया था खरीफ फसल और रबी फसल, ये इनके उदाहरण हैं। यहाँ से भी आप देखकर लिख सकते हैं, या फिर ऐसे लिखेंगे, खरीफ फसल के उदाहरण है धान और मक्का, और रबी फसल के उदाहरण गेहूं और चना। उसके बाद प्रश्न नंबर चार है, निम्न पर अपने शब्दों में एक एक पैराग्राफ लिखिए। तो पहला है मिट्टी तैयार करना। उत्तर है मिट्टी तैयार करना लिख देंगे। मिट्टी को पलटना और पोला बनाना ताकि इसमें पौधे वृद्धि कर सकें। मिट्टी तैयार करने के लिए मिट्टी को पोला बनाया जाता है, सॉफ्ट बनाया जाता है, उसको पलटा जाता है ताकि पौधे इसमें वृद्धि कर सकें और सांस ले सकें। इससे सूक्ष्म जीवों की वृद्धि भी उचित होती है। मिट्टी को जब पोला बनाया जाता है तो उसमें सूक्ष्म जीवों की वृद्धि भी अच्छी होती है और इस इस प्रक्रिया को जुताई कहते हैं। मिट्टी को पोला बनाना और सॉफ्ट बनाना, उलटना पलटना, उसको जुताई कहते हैं। जुते हुए खेत में सूखी मिट्टी के बड़े बड़े ढेलों को पाटल की सहायता से तोड़ा जाता है। मिट्टी का पानी और वायु द्वारा अपरदन रोकने के लिए मिट्टी को समतल करना भी जरूरी होता है। उसके बाद ख है बुआई। खेत में बीज बोने की विधि को बुआई कहते हैं। जब मिट्टी को तैयार कर लिया जाता है उसके बाद खेत में बीजों को बोया जाता है तो उस प्रक्रिया को बुआई कहा जाता है। यह फसल उत्पादन का महत्वपूर्ण चरण है। बोने से पहले अच्छी गुणवत्ता वाले स्वच्छ स्वस्थ बीजों का चयन किया जाता है। बीजों को हाथों द्वारा या सीड ड्रिल द्वारा खेतों में बोया जाता है। इस प्रक्रिया को बुआई कहा जाता है। उसके बाद गए आता है निराई। यह खेतों में से अवांछित पौधे हटाने की विधि है। जब खेतों में फसलें उगती हैं तो उनके साथ अवांछित पौधे भी उग जाते हैं, जैसे घास, बथुआ वगैरह उग जाते हैं। ये खरपतवार होते हैं, इनको खरपतवार बोला जाता है। और खरपतवार हटाने की जो विधि होती है उसको निराई बोला जाता है। यह विधि बहुत आवश्यक है क्योंकि खरपतवार जल, पोषक स्थान और प्रकाश के लिए फसल से स्पर्धा रखती है। अगर खरपतवारों को नहीं हटाया जाएगा तो जो फसलें हमने उगाई हैं उनमें जो पानी दिया जाता है या उनके जो पोषक तत्व होते हैं उनमें, या फिर ज़मीन में जो पोषक तत्व होते हैं या उनकी जगह जो होती है या प्रकाश, इन सब के लिए ये खरपतवार जो हैं ये प्रतिस्पर्धा करते हैं। इसलिए खरपतवारों को हाथ से उखाड़ कर फेंका जाता है या फिर खरपतवार नाशी से भी इनको ख़त्म कर दिया जा सकता है, या फिर खरपतवार या फिर खरपतवार नाशी से भी इनको ख़त्म कर दिया जाता है।
खरपतवार पौधों को हाथ से जड़ सहित उखाड़कर अथवा भूमि के निकट से काटकर हटाया जाता है। खरपतवार हटाने का सर्वोत्तम समय उनमें पुष्प या बीज बनने से पहले का होता है। खरपतवारों को जब उखाड़ा जाता है या फिर काटा जाता है तो उनमें बीज या पुष्प आने से पहले, फूल या बीज आने से पहले ही उनको हटा देना चाहिए। और अगर बीज बनने के बाद अगर उनको उखाड़ेंगे तो वो बीज ज़मीन में गिर जाएंगे और ज़्यादा खरपतवार उसमें उग जाएंगे। तो यह कार्य उनमें पुष्प और बीज बनने से पहले ही कर देना चाहिए, यानी खरपतवार को बीज या पुष्प बनने से पहले ही उखाड़ देना चाहिए। यह कार्य खुरपी से या हैरो से करते हैं। कुछ रसायनों का उपयोग खरपतवार नियंत्रण के लिए किया जाता है, जिन्हें खरपतवार नाशी कहते हैं। कुछ केमिकल्स का उपयोग भी किया जाता है जो कि खरपतवारों को ख़त्म कर देते हैं। इन केमिकल्स को खरपतवार नाशी कहा जाता है। इनका उपयोग जल में घोलकर फसल पर छिड़काव द्वारा किया जाता है। और एक खरपतवार नाशी का नाम है टू फोर डी, ये खरपतवार नाशी है। इसके बाद घ आता है थ्रेसिंग। कटी हुई फसल में से अनाज को भूसे से अलग करने की विधि को थ्रेसिंग कहते हैं। जब फसल को काट लिया जाता है तो उसमें अनाज और भूसा दोनों होते हैं, तो उनको दोनों को अलग करने की जो विधि होती है उसे थ्रेसिंग कहा जाता है। थ्रेसिंग के लिए पशुओं का अत्यधिक उपयोग किया जाता है। बड़े बड़े खेतों में थ्रेसर या कंबाइन मशीन का उपयोग किया जाता है। कंबाइन कटाई और थ्रेसिंग दोनों कार्य करती हैं। देखिए कंबाइन नाम है इसका, तो इस मशीन से कटाई और थ्रेसिंग दोनों ही होते हैं। प्रश्न पाँच है, स्पष्ट कीजिए कि उर्वरक खाद से किस प्रकार भिन्न है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उर्वरक और खाद में अंतर। और देखिए ये जो हैं इनमें इनमें से भी कोई भी एक क्वेश्चन जरूर आ जाता है कि इन चारों में से किसी एक पर पैराग्राफ लिखिए। और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उर्वरक और खाद में भिन्नता, ये है उर्वरक और ये है खाद। तो जो उर्वरक होता है वो अकार्बनिक लवण होता है, केमिकल्स से बनते हैं ये, और खाद जो है वो कार्बनिक पदार्थ होता है। उर्वरकों का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है और कार्बनिक खादों का उत्पादन खेतों में गोबर अपशिष्ट के अपघटन से बनाया जाता है। गोबर और अपशिष्टों के अपघटन से बनाई जाती है खाद। और जो उर्वरक होता है इससे मिट्टी में ह्यूमस की वृद्धि नहीं होती है और खाद जो होती है इसमें ह्यूमस की प्रचुर मात्रा होती है। उर्वरक जो होता है इसमें पादप पोषक प्रचुर मात्रा में होते हैं, मतलब इसमें जो पोषक तत्व होते हैं वो काफ़ी होते हैं उर्वरकों में, लेकिन खाद में पोषक की मात्रा कम होती है, थोड़ी होती है। प्रश्न छः है, सिंचाई किसे कहते हैं? जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियों का वर्णन कीजिए। सिंचाई खेतों में पानी देने को कहते हैं और जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियों के का वर्णन कीजिए, जिससे जल संरक्षित होता है, जल वेस्ट नहीं होता, ऐसी सिंचाई की दो विधियों का वर्णन करना है। तो उत्तर है सिंचाई।
विभिन्न अंतराल पर खेत में नियमित जल देना सिंचाई कहलाता है। खेतों में पानी दिया जाता है, उसको सिंचाई कहा जाता है। तो ऐसे नहीं है कि खेतों में बहुत ज़्यादा पानी देना चाहिए या कम देना चाहिए। विभिन्न अंतराल पर, कुछ अंतर पर खेतों में नियमित जल देना चाहिए और उसे सिंचाई कहा जाता है। सिंचाई का समय एवं बारंबारता फसलों, मिट्टी और ऋतु में भिन्न भिन्न होता है। जैसे कि वर्षा की ऋतु में सिंचाई कम की जाती है और गर्मी में सिंचाई ज़्यादा की जाती है। और ये निर्भर करता है कि फसल कैसी उगाई है और जहाँ पर फसल उगाई वहाँ की मिट्टी कैसी है और ऋतु कैसी है, गर्मी है या सर्दी है। सिंचाई की आधुनिक विधियों द्वारा जल का उपयोग मितव्ययता से होता है। सिंचाई की जो आधुनिक विधियाँ हैं उनमें जल जो है वो बहुत ही कम वेस्ट होता है। जल संरक्षित करने वाली मुख्य विधियाँ ये हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि सिंचाई की जो आधुनिक विधियाँ हैं उनका वर्णन करो। तो पहला है छिड़काव तंत्र। तो देखिए नाम से ही पता लग रहा है छिड़काव, इस विधि में छिड़काव किया जाता है। इस विधि का उपयोग असमतल भूमि जहां जल की मात्रा कम होती है वहां पर इस विधि का उपयोग किया जाता है। जो उबड़ खाबड़ जमीन हो या फिर जल जहां पर कम होता है वहां पर छिड़काव विधि का उपयोग किया जाता है। जैसे रेतीली जमीन जो होती है वहां पर छिड़काव तंत्र का उपयोग किया जाता है। सारे खेत में ऊर्ध्व पाइपों का जाल बिछाया दिया जाता है। ये देखिए ऐसे आपने देखा होगा खेतों में ऐसे ये पाइपें होती हैं और इसमें ऊपर ये पाइपें ऐसी लगी होती हैं। यहाँ पर नोजल होता है और यहाँ से ऐसे फवारे फवारे से ऐसे चलते रहते हैं और ये नोजल घूमता रहता है। ये पूरे खेत में ये पाइपें बिछा दी जाती हैं, जैसे यहाँ पर बिछा दी हैं। तो यहाँ पर ऐसे ऐसे ये लगे होते हैं, ऐसे पाइपें खड़ी रहती हैं इस तरह से और ऐसे ऐसे पानी आता रहता है। सारे खेत में ऊर्ध्व पाइपों का जाल बिछा होता है जिसके ऊपरी सिरों पर घूमने वाला नोजल लगा होता है। यह पाइप निश्चित दूरी पर मुख्य पाइप से जुड़े होते हैं। ये देखिए मैंने बता दी ये मुख्य पाइप है और इससे ये जुड़े होते हैं। ये पंप की सहायता से भेजा गया जल मुख्य पाइप से होता हुआ नोजल से वर्षा के रूप में पौधों पर गिरता है। यहाँ पर ये पंप लगा दिया है, इससे कुएं में से पानी आता है और यहाँ पर इससे ऐसे जाता है और ये मेन जो पाइप है इनमें जाता है और इनसे जो ये ऊर्ध्व पाइप हैं इनमें पानी जाता है और फवारों की तरह से ऐसे पानी गिरता रहता है। यह छिड़काव रेतीली मिट्टी के लिए उपयोगी होता है, क्योंकि रेतीली मिट्टी में अगर हम नालियों से या क्यारी बनाकर पानी देंगे तो उसके लिए तो बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता होगी, क्योंकि रेत पानी को बहुत जल्दी सोखता है। तो छिड़काव तंत्र से पौधों में आसानी से पानी पहुंच जाता है और पौधे जो होते हैं वो हमने पढ़ा है, हमें पता है कि पौधे जो होते हैं वो मिट्टी की ऊपरी सतह पर ही उगाए जाते हैं। तो छिड़काव तंत्र से मिट्टी की जो ऊपरी सतह है उसमें पानी आसानी से चला जाता है और यह पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है।
उसके बाद है ड्रिप तंत्र, ये भी सिंचाई की आधुनिक विधि है ड्रिप तंत्र। तो ड्रिप का मतलब होता है बूंद बूंद। इस विधि में पौधों की जड़ों पर जल बूंद बूंद करके गिरता है, इसलिए इसे ड्रिप तंत्र कहते हैं। फलदार पौधों, बगीचों और वृक्षों को जल देने की यह सर्वोत्तम विधि है। यह विधि फलदार पौधों, बगीचों, वृक्षों को जल देने की सर्वोत्तम विधि है। ड्रिप तंत्र में एक मुख्य नली होती है जिसकी सहायक नलियां होती हैं। तो देखिए ये ड्रिप तंत्र है, यहाँ पर भी ऐसे ही पंप लगाया है, इसमें से पानी जाता है ऐसे ऐसे, और ये इसमें जो चित्र बना रखा है ये उल्टा बना रखा है, यहाँ पर ये नहीं आएंगे, ये, ये बस ये आएंगे। यहाँ पर ये पाइपें हैं, इनमें ऐसे छेद होते हैं, और ये पाइपें हैं, इनमें ऐसे छेद होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं इनमें। और जहाँ पर पौधा होता है वहीं पर इन छेदों को ऐसे सेट किया जाता है कि जहाँ पौधा होता है उसकी जड़ों के पास ये जो छेद हैं ये ऐसे सेट किए जाते हैं। मतलब ये पाइपें इस टाइप से लगा दी जाती हैं कि जो ये छेद होते हैं ये पौधों की जड़ों के पास होते हैं। ये पौधे हैं, इनकी जड़ों के पास ये हैं। तो देखिए यहाँ पर जो किताब में बना रखा है वो ये तो आना चाहिए छिड़काव तंत्र और ये आना चाहिए था ड्रिप तंत्र, लेकिन मैंने अब यहाँ पर सही कर दिया है, ये ड्रिप तंत्र है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से पाइप से पानी आया और ये जो ये पाइपें हैं ये, ये आपस में एक दूसरे से जुड़ी होती हैं और यहाँ पर इन सभी पाइपों में पानी जाता है। और जो पौधा होता है उसके बिल्कुल जड़ के पास यहाँ पर पाइपों में छेद होता है और पानी धीरे धीरे इन पौधों की जड़ों में, जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम एक पौधा बना लेते हैं, यहाँ पर ड्रिप तंत्र से यहाँ पर जैसे छेद कर दिया है तो इस पाइप में से पानी आएगा तो धीरे धीरे इसकी जड़ों में गिरता रहेगा बूंद बूंद करके, तो इसलिए इसको ड्रिप तंत्र बोला जाता है। इन सहायक नलियों के सिरे पर विशेष नोजल लगी होती है, इनमें जड़ों को बूंद बूंद पानी मिलता रहता है और पानी वेस्ट भी नहीं होता है, व्यर्थ नहीं होता है। यह विधि जल की कमी वाले क्षेत्रों के लिए वरदान है। तो देखिए इसमें फालतू पानी वेस्ट नहीं होता है क्योंकि सीधा ही पानी पौधों की जड़ों में पहुंचता है और पानी व्यर्थ नहीं होता है। तो ड्रिप तंत्र एक आधुनिक तंत्र है, आधुनिक विधि है सिंचाई की, और ये जो है छिड़काव तंत्र ये भी आधुनिक विधि है सिंचाई की। ये जो छिड़काव तंत्र है ये रेतीली ज़मीन के लिए उपयोगी है और ये जो है ड्रिप तंत्र ये उन क्षेत्रों के लिए सही है जहाँ पर जल की कमी होती है। प्रश्न सात है, यदि गेहूं को खरीफ ऋतु में उगाया जाए तो क्या होगा, चर्चा कीजिए। देखिए हम जानते हैं कि गेहूं रबी फसल है, रबी की ऋतु में उगाया जाता है और यह सर्दी की ऋतु में होने वाली फसल है और यह सर्दी की ऋतु में उगने वाली फसल है। इसको कम तापमान और कम पानी की आवश्यकता होती है। यदि इसको खरीफ ऋतु में उगाया जाएगा तो खरीफ में वर्षा अधिक होने के कारण इसको ज़्यादा पानी मिलेगा और यह गल जाएगी और उग नहीं पाएगी। तो गेहूं एक रबी फसल है, अर्थात यह सर्दी की ऋतु में होती है और इसे कम तापमान और कम पानी की आवश्यकता होती है। यदि गेहूं को खरीफ या वर्षा ऋतु में बोया जाएगा तो इसे अधिक पानी मिलने से गेहूं की फसल मर जाएगी और पौधे अस्वस्थ उगेंगे। उसके बाद प्रश्न आठ है, खेत में लगातार फसल उगाने से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है, व्याख्या कीजिए। उत्तर है, फसल के अच्छे उत्पादन के लिए खेतों में खाद व उर्वरकों का अधिक उपयोग किया जाता है। मतलब अगर खेत में लगातार फसल उगाते रहें तो मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। फसल के अच्छे उत्पादन के लिए खेतों में खाद का उपयोग किया जाता रहता है और उर्वरकों का अत्यधिक उपयोग किया जाता है। खाद और उर्वरकों में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटासियम आदि पोषक भरपूर मात्रा में होते हैं, लेकिन यह मिट्टी की प्रकृति बदल देते हैं। मतलब मिट्टी जो है वो क्षारकीय हो जाती है या फिर अम्लीय हो जाती है और जो ज़मीन है वो बंजर हो सकती है। देखिए, खेतों में अगर लगातार फसलें उगाएंगे तो जो फसलें हैं वो पोषक तत्वों को एब्जॉर्ब करती रहेंगी, सोखती रहेंगी, तो लगातार पोषक तत्वों को सोखा जाएगा तो ज़मीन से पोषक तत्व खत्म हो जाएंगे। जब फसलों को उगाया जाता है तो उसमें उर्वरक भी डाले जाते हैं और उर्वरकों से जो मिट्टी होती है वो जाती है क्षारकीय या अम्लीय भी हो जाती है। तो इस तरह से लगातार फसलें अगर उगाएंगे तो जो भूमि है वो बंजर हो सकती है। इसलिए एक फसल काटने के बाद थोड़े दिन के लिए खेतों को खाली छोड़ देना चाहिए। प्रश्न नौ है, खरपतवार क्या है, हम उनका नियंत्रण कैसे कर सकते हैं? उत्तर है, खरपतवार उपज के साथ उगे हुए अवांछित पौधे खरपतवार कहलाते हैं। देखिए, जब भी फसल उगाई जाती है या हम पौधे उगाते हैं तो उनके साथ अन्य पौधे भी उग जाते हैं जो अवांछित होते हैं, जिनको हम नहीं चाहते हैं। जैसे घास फूस उग जाते हैं, वो अवांछित पौधे होते हैं और वो उन्हें कहते हैं खरपतवार। खरपतवार हटाने को निराई कहा जाता है और खरपतवार को हटाने और उनकी वृद्धि को नियंत्रण करने की विधियां निम्नलिखित है। पहली विधि है जुताई। मिट्टी को पलटना और पोला करना जुताई कहलाता है। ये हैरो और कल, कल्टीवेटर से जुताई की जाती है या हल से भी की जाती है। जुताई हल से की जाती है, इससे खरपतवार उखड़ जाते हैं और मिट्टी में मिल जाते हैं। उसके बाद उखाड़ना, मतलब हाथों से भी खरपतवार को उखाड़ा जाता है। इस विधि में खरपतवार को भौतिक रूप से हाथों द्वारा उखाड़कर अथवा मिट्टी के समीप से काटकर अलग कर दिया जाता है। इसके लिए खुरपा या हैरो उपयोग में लाए जाते हैं। खुरपा से या हैरो से इनको उखाड़कर फेंक दिया जाता है। उसके बाद तीसरा है रासायनिक विधि, मतलब केमिकल्स डालकर भी खरपतवार को ख़त्म कर दिया जाता है। इस विधि में कुछ रासायनिक पदार्थ जिन्हें खरपतवार नाशी कहा जाता है उपज पर छिड़के जाते हैं, मतलब फसलों पर छिड़के जाते हैं। उससे फसलों को नुकसान नहीं होता है, लेकिन खरपतवार जो है वो ख़त्म हो जाते हैं, वो मर जाते हैं। तो ये टू फोर डी एक खरपतवार नाशी का नाम है।
प्रश्न दस है, निम्न बॉक्स में सही क्रम में इस प्रकार लगाइए कि गन्ने की फसल उगाने का रेखाचित्र तैयार हो जाए। तो ये दे रखा है, पहला है फसल को चीनी मिल में भेजना, दूसरा सिंचाई, तीसरा कटाई, चौथा बुआई, पांचवा मिट्टी तैयार करना और खेत की जुताई करना और खाद देना। तो देखिए सबसे पहले क्या करते हैं हम, मिट्टी को तैयार करते हैं, उसके बाद खेत की जुताई की जाती है, फिर बुआई की जाती है। तो देखिए यहाँ पर ये लिख दिया है, ये आंसर है, यहाँ से आप लिख सकते हैं। मिट्टी को तैयार किया जाता है, फिर खेतों की जुताई की जाती है, फिर बुआई की जाती है, फिर उसमें खाद दी जाती है, फिर सिंचाई की जाती है, फिर कटाई की जाती है और उसके बाद फसल को चीनी मिल में भेजा जाता है। ये बन गया है एक रेखा चित्र, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये। उसके बाद प्रश्न ग्यारह है, नीचे दिए गए संकेतों की सहायता से पहेली को पूरा कीजिए, ऊपर से नीचे की ओर और बाएं से दाएं की ओर। तो ये है एक पहेली, इसमें देखिए ऊपर से नीचे की ओर, मतलब ऐसे ऊपर से नीचे की ओर, ये ये खाना है। जैसे ये तीन इसमें बॉक्सेज हैं, इसमें देखिए सिंचाई का एक पारंपरिक तरीका, पारंपरिक तरीका मतलब पुराना तरीका जो कि रे से शुरू होता है उसका नाम, तो यहाँ पर आ जाएगा रहट। उसके बाद है यहाँ पर बाएं से दाईं ओर, मतलब ऐसे भरेंगे हम इस तरह से। शीत ऋतु में उगाई जाने वाली फसलें रबी की फसलें होती है, तो यहाँ पर लिख देंगे रबी। उसके बाद बड़े पैमाने पर पालतू पशुओं की उचित देखभाल करना, पशुपालन, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम लिख देंगे ये ये दो नंबर है ये, तो यहाँ दो से ही शुरू करना है ये वाले, यहाँ पर प, ये सु, पा, ल और न, ये आ गया। उसके बाद तीसरा जो है फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है, तीसरा यहाँ पर, यहाँ से शुरू करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे ख री फ। उसके बाद है छठा, देखिए फसल पक जाने के बाद काटना, तो उसको कहते हैं कटाई, तो यहाँ से क टा ई। इसके बाद शीत ऋतु में उगाई जाने वाली फसलें भर दिया हमने। एक ही किस्म के पौधे जो बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं, चार नंबर में भरना है, तो चार नंबर कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो यहाँ हम भर देंगे फसल। इसके बाद रासायनिक पदार्थ जो पौधों को पोषक प्रदान करते हैं वो होते हैं उर्वरक, पाँच में, यहाँ पर ये पाँच है, तो यहाँ पर बनेंगे उ उर्वरक, ये बन गया है उर्वरक। उसके बाद सात में खरपतवार हटाने की प्रक्रिया को निराई कहते हैं, तो यहाँ पर आएगा नी रा ई लिखा का पहले से, तो यहाँ पर देखिए ये भर रखा है, यहाँ से भी हम देखकर भर सकते हैं, ये मैंने भर दिया है। तो यहाँ पर इस पाठ के प्रश्नोत्तर खत्म होते हैं। अब हम अगले वीडियो में अगले पाठ के प्रश्नोत्तर करेंगे। अगर आपको समझ आ गए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें। Thanks for watching.